नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Winners Education Point पर। आज का जो हमारा वीडियो है आपकी मुख्य परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी है, क्योंकि हम आपके लिए mppsc preparation के लिए बहुत ही परफेक्ट आंसर राइटिंग के आज टिप्स बताने वाले हैं। जो जो भी स्टूडेंट के हमारे पास सवाल आए हैं उन्हीं का हमने व्यवस्थित निराकरण भी किया है और मुख्य परीक्षा में अच्छे से अच्छा स्कोर करने के लिए और मुख्य परीक्षा में चयन के लिए महत्वपूर्ण आंसर राइटिंग के टिप्स जो हम आपको देने जा रहे हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही उपयोगी रहेंगे दो हज़ार बीस के मेन्स के लिए, दो हज़ार इक्कीस के मेंस के लिए और आपके लिए हमेशा काम में आएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सर्वप्रथम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एवं शेयर करें। एवं डिस्क्रिप्शन बॉक्स जाकर Instamojo के लिंक से आप हमारी मुख्य परीक्षा में समाजशास्त्र, लोक प्रशासन, मध्य प्रदेश की प्रमुख रियासतें, जियोग्राफी, हिंदी, एथिक्स, मध्य प्रदेश विशेष आदि के नोट्स परचेस कर सकते हैं। राजनीतिक विचारक के नोट्स भी परचेस कर सकते हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही उपयोगी है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो, जिसमें आपको महत्वपूर्ण टिप्स मिलने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। दो हज़ार बीस की मुख्य परीक्षा की रणनीति के लिए आज जो हम प्रमुख बिंदु लाए हैं, दो हज़ार बीस की मुख्य परीक्षा में बैठने वाले बहुत से स्टूडेंट्स के उत्तर लेखन को लेकर जो सवाल आ रहे थे उनका आपके यहाँ पर निराकरण मिलेगा। कुछ स्टूडेंट तो ऐसे हैं जिन्होंने पिछले वर्ष के इंटरव्यू तक भी पहुंचे और इंटरव्यू में नंबर भी अच्छे लाए हैं, लेकिन मुख्य परीक्षा में नंबर कम होने के कारण पाँच छः अंक से अंतिम चयन जो सूची है उससे चूक गए। लेकिन इस बार वह ऐसी गलती नहीं करेंगे। मैंने उन सब की मार्कशीट पर काफ़ी अच्छे से ऑब्जर्व की, जिसके आधार पर कुछ सरल से लेकिन बहुत ज़रूरी टिप्स आपसे शेयर कर रहा हूं। इनसे दो हज़ार बीस और इक्कीस दोनों ही अभ्यर्थियों का लाभ होगा उत्तर लेखन का अभ्यास करते हुए। पहला प्रश्न यह आया था, आप लोग को ये समझना हो, पहला टिप्स हमारा यह है कि आप लोग को ये समझना होगा कि मुख्य परीक्षा सिर्फ नॉलेज का टेस्ट नहीं है, बल्कि नॉलेज तो आप एकत्रित कर लोगे, लेकिन चयन उसी का होगा जो उत्तर को प्रभावी तरीके से लिख पाएगा। अर्थात आपकी प्रेजेंटेशन भी बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए। ये मतलब आपके पास शब्द तो है, लेकिन शब्दों को आप कैसे व्यवस्थित रूप में रखते हैं वह ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक सूत्र हमेशा याद रखना एक अच्छे नंबर का, कंटेंट प्लस प्रेजेंटेशन बराबर गुड आइस गुड आंसर। अगर आपका कंटेंट अच्छा है और आपने उसे व्यवस्थित रूप में प्रेजेंट किया है तो आपको एक गुड आंसर के रूप में उसको देखा जाएगा। आपका कंटेंट अच्छा और आपने उसकी प्रेजेंटेशन व्यवस्थित नहीं की है तो आपका वह अच्छा आंसर नहीं माना जाएगा। तो आपको कंटेंट के साथ साथ अच्छी प्रेजेंटेशन भी होनी चाहिए, तभी आपका आंसर एक गुड आंसर के अंतर्गत आएगा। जब भी आप लोग उत्तर लिखते हो तो इंट्रो पर थोड़ा ध्यान रखा करो। कुछ लोग तो सीधा जो प्रश्न में पूछा गया है इंट्रो में सीधा उसी से शुरू कर देते हैं बिना कोई भूमिका जमाए, जबकि आपको व्यवस्थित इंट्रो करना चाहिए और व्यवस्थित भूमिका जमा के और उसके बाद आंसर लिखना चाहिए। जबकि होना ये चाहिए कि प्रश्न के की पॉइंट्स हैं उन्हें इंट्रो में परिभाषित करें। अगर कोई ऐसे टॉपिक से प्रश्न है जिसे करंट से जोड़ सकते हो तो परिभाषित करें और करंट सिचुएशन भी उसमें जरूर लिखें, इसका अच्छा प्रभाव पड़ता है। अगर पॉलिटी से प्रश्न है तो संबंधित अनुच्छेद भी लिखें, इसका विशेष ध्यान रखें। यदि पॉलिटी से संबंधित कोई प्रश्न आता है तो उससे संबंधित उसका अनुच्छेद जरूर लिखना चाहिए, ना कि डायरेक्ट आंसर शुरू करने के पहले आपको व्यवस्थित भूमिका के साथ, प्रस्तावना के साथ आंसर लिखना चाहिए।
उत्तर के मुख्य भाग को पॉइंट्स में लिखें या पैराग्राफ में, ही यह भी कई स्टूडेंट का डाउट है। देखो अच्छा तो यह है कि पॉइंट्स में लिखें, क्योंकि प्रश्नों के जो उत्तर यदि पॉइंट्स में लिखते हैं तो एक साथ दिखता भी है और नज़र भी पड़ जाती है जल्दी, क्योंकि चेक करने वाले को आसानी होती है। लेकिन प्रश्न की मांग को भी समझें, फिर उसके अनुसार अपने निर्णय को डिसाइड करें। लेकिन कभी-कभी पेपर में होता क्या है कि किसी प्रश्न से ज़्यादा कुछ कंटेंट याद होता है नहीं, दो तीन बिंदु याद होते हैं। अब दो पॉइंट्स तो बस लिख के आएंगे नहीं, ऐसे में ऐसा किया जा सकता है कि उन कुछ पॉइंट्स की सहायता से अपने कॉमन सेंस का यूज कर अच्छा उत्तर बना सकते हैं। आपकी पूरी तरह से बुद्धिमत्ता का खेल है। मान लो कोई प्रश्न आया, आपको सिर्फ एक या दो पॉइंट उस पर बन रहे हैं, तो आप उन एक दो पॉइंट को लिखकर और कुछ कॉमन सेंस का यूज करके अच्छा उत्तर बना सकते हैं। इसमें ये ध्यान रखें कि वही पॉइंट्स रिपीट ना हो तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि अब तो आंसर पैटर्न का भी तरीका आ गया है और अब ऐसा हो गया है वर्ड भी कम हो गए हैं। पहले तो अब तो आपको क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों को ही मैनेज करना होगा। पहले बच्चों का पेपर छूट जाता था, लेकिन अब पेपर नहीं छूटेगा। आपको स्पीड तो कंट्रोल कर ली है, लेकिन आपको आंसर को व्यवस्थित लिखना जरूरी रहेगा। चौथा जो महत्वपूर्ण प्रश्न है, ग्यारह अंक में अक्सर ये होता है कि एक ही प्रश्न में दो या तीन भाग होते हैं। ऐसा आप लोगों ने भी ऑब्जर्व किया होगा, अगर किसी ने मेंस का पेपर दिया होगा तो। ग्यारह नंबर ग्यारह अंक के में अक्सर ये होता है कि एक ही प्रश्न के दो या तीन भाग होते हैं, तो प्रश्न को ध्यान से पढ़ें कि कोई भी भाग प्रश्न का छूटे ना। तो आप सर्वप्रथम प्रश्न पढ़ें, कई लोग हड़बड़ाहट में प्रश्न ही नहीं पढ़ पाते हैं, एक लाइन पढ़कर उसका आंसर लिखने लगते हैं, तो यह आपके लिए असफलता का कारण बन सकता है। तो ये भी ध्यान रखें कि उन दो तीन प्रश्नों को पूछे जरूर गए हैं, लेकिन प्रश्न का ज़्यादा फोकस किसी एक भाग पर है तो उत्तर से उस भाग पर थोड़ा ज़्यादा लिखें अन्य भाग की अपेक्षा। आपने देखा कि दो या तीन प्रश्न पूछे गए हैं, ग्यारह नंबर का प्रश्न है, लेकिन उसमें एक प्रश्न ऐसा होता है जिस पर ज़्यादा फोकस किया गया है किसी एक भाग पर, तो उत्तर में भी उस भाग पर थोड़ा ज़्यादा लिखें और अन्य भाग पर थोड़ा कम लिखें, लेकिन व्यवस्थित लिखें और ध्यान दें किस प्रश्न पर ज़्यादा ध्यान दिया गया है। निष्कर्ष तो बहुत स्टूडेंट ऐसे लिखते हैं जैसे इस प्रकार वगैरह वगैरह मुख्य भाग के ही बिंदु रिपीट कर देते हैं, सच में चेक करने वाले चढ़ जाते हैं देखकर। कई स्टूडेंट ऐसा करते हैं, देखा है हमने मोस्टली कॉपी में कि जो निष्कर्ष होता है उसमें स्टूडेंट वगैरह वगैरह मुख्य भाग के ही पॉइंट थोड़ा सा उलट फेर करके उसको लिख देते हैं, जैसे टेंथ ट्वेल्थ का निबंध लिख रहे हो, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। निष्कर्ष के लिए कुछ पहले से ही बना के रखिए। इस तरह के टॉपिक्स में ये निष्कर्ष लिख सकता हूँ। निष्कर्ष को थोड़ा सकारात्मक रखिए। अगर किसी टॉपिक पे खुद की राय को लिखना हो तो बेझिझक लिखिए, बस वो बहुत संतुलित होनी चाहिए, इसका नकारात्मक प्रभाव ना पड़े जांचने वाले के ऊपर। यदि आपकी किसी विषय पर पर्सनल पर्सनली राय है और वह व्यवस्थित है तो आप उसे लिख सकते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं लिख सकते, लिख सकते हैं, लेकिन निष्कर्ष थोड़ा सकारात्मक रखिए। जितना सकारात्मक रखेंगे आपके लिए उतना ही फायदा रहेगा। और निष्कर्ष में मुख्य बिंदु रिपीट ना करें तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। सबसे ज़रूरी मेरे हिसाब से यही बिंदु है कि सभी प्रश्न अटेम्प्ट कीजिए। यकीन करना, अगर आपने सारे प्रश्न अटेम्प्ट कर लिए तो आधी जंग तो आप वहीं पर जीत गए। कई स्टूडेंट कहते हैं गलती ना हो जाए, गलती ना हो जाए, इस चक्कर में वह सही आंसर भी नहीं लिख पाते हैं। जब आपको पता है कि नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो आप क्यों इसका यूज ना करें। व्यवस्थित आंसर लिखें और आप इतने समय से तैयारी कर रहे हो तो आपको हर प्रश्न का आंसर बनता होगा। ऐसा नहीं है कि नहीं बनता होगा, बस थोड़े से कॉन्फिडेंस की कमी के कारण आप वंचित रह जाते हैं। तो हमें इसका लाभ उठाना है, ना कि वंचित होना है। अब कभी ऐसा हो जाता है कि कोई टॉपिक हमने अच्छे से पढ़ा हो तो भावनाओं में बह के बहुत कुछ लिखने लगते हैं। यह नहीं करना है, समय कम होता है तो वह लिखें जो आपके लिए अति आवश्यक होता है। मैं भी आंसर बनाता हूँ और लगता है कि बिंदु भी डाल दूँ तो ये भी, लेकिन बहुत कुछ जोड़ना पड़ता है शब्द सीमा को ध्यान में रखकर। जोड़ना भी पड़ता है और छोड़ना भी पड़ता है। मोस्टली तो अब जो आंसर पैटर्न आ गया है उसमें बिल्कुल एक्यूरेट आंसर चाहिए। तीन नंबर में अगर आपको एक लाइन लिखना है तो कैसे आप उसे व्यवस्थित लिख सकते हैं। वो स्टूडेंट, हर स्टूडेंट वही प्रश्न का वही उत्तर लिखेगा, लेकिन अंतर क्या होगा? अंतर सिर्फ शब्दों का है कि कैसे वह शब्दों को व्यवस्थित करता है। हम आपको आगे और भी पैटर्न बताएंगे। व्याकरण और वर्तनी की गलतियां ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर हर प्रश्न में गलतियां करोगे और आधा आधा नंबर भी चेक करने वाले ने काट दिया तो आप तो लिस्ट से बाहर ही हो जाओगे। तो व्याकरण और वर्तनी की अशुद्धियां कब होती हैं? प्रायः घबराहट के कारण। पहले तो टाइम कम था और जितना चाहे लोग लिखते थे तो कम पड़ जाता था, लेकिन अब तो आपको एक्यूरेट आंसर लिखना तो आपके पास पर्याप्त समय सीमा है, तो आप पर्याप्त समय सीमा का उपयोग करके व्याकरण और वर्तनी संबंधी अशुद्धियां ना करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। कुछ लोग भाषा का प्रदर्शन करने लगते हैं, पेपर में ये नहीं होना चाहिए। बड़े बड़े शब्दों का उपयोग करने से बचे, सरल एवं सारगर्भित शब्द लिखें, वह आपके लिए व्यवस्थित रहेंगे। भाषा सरल व सटीक ही होनी चाहिए। बहुत से लोग पता नहीं ये क्यों समझते हैं कि हैंड राइटिंग ज़्यादा मायने नहीं रखती। ऐसा नहीं है। मैं खुद जब उत्तर चेक करता हूँ, अच्छी हैंड राइटिंग की कोई कॉपी आती है तो वैसे ही आधा नंबर ज़्यादा देने का मन करता है। इसलिए 2020 वालों से निवेदन है कि इस पर भी थोड़ा काम करते रहे। हैंड राइटिंग आपकी अच्छी होनी चाहिए। यदि कोई चीज़ अच्छी दिखती है, हम अपने खाने में देखें, पहनने ओढ़ने में देखें, दुकानों पर भी देखें, जो चीज़ अच्छी दिखती है उसे लेने का ऑटोमेटिक मन हो जाता है। उसी प्रकार यदि आपकी आंसर राइटिंग अच्छी है, आपकी हैंड राइटिंग अच्छी है, तो जांचने वाला आधा नंबर दे देता है। और आप जो मैप डायग्राम होते हैं, फ्लो कार्ड वगैरह, इनका भरपूर मात्रा में प्रयोग करें, क्योंकि इनसे व्यवस्थित चीज़ें समझ में आती हैं और परीक्षार्थी का समझ में आता है कि उसका पैटर्न अच्छा है और उसे हर चीज़ का व्यवस्थित नॉलेज है। तो जितना हो सके आप मैप का, डायग्राम का, फ्लो चार्ट आदि का भरपूर मात्रा में उपयोग कर सकते हैं। मुख्य बिंदुओं व शब्दों को अंडरलाइन करें, लेकिन आप यह काम जब करें जब आपका पूरा पेपर हो जाए, नहीं तो बच्चे अंडरलाइन करने के चक्कर में रह जाते हैं, सोचते रहते हैं, उनका पेपर चूक जाता है। तो आप इस चक्कर में रहें तो, लेकिन कम रहें जब आपका पूरा पेपर हो जाए। उसके बाद मुख्य बिंदुओं व शब्दों का आप अंडरलाइन कर सकते हैं। और अंत में ही कहूँगा कि अभ्यास करते रहिए। वो बोलते हैं ना, अभ्यास के मैदान में जितना पसीना बहा दोगे, युद्ध के मैदान में उतना कम खून बहाना होगा। जितनी प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट।
अभ्यास करत करत अभ्यास के जड़मति हो सुजान, रसली आवत जात सिर पर परत निशान। आप घर पर भी आंसर लिखकर देख सकते हैं, पुराने पेपर उठा सकते हैं, अपना टाइम चेक कर सकते हैं और नंतर तैयारी कर सकते हैं। और ना कि कोर्ट केस इन सब के चक्करों में ना पड़ के यदि आप अपनी तैयारी सुचारू रूप से प्रारंभ करते हैं तो एक न एक दिन आपको जरूर अपनी सफलता मिलेगी। और हम आपको इन्फॉर्म कर दें, आप हमारे समाजशास्त्र, लोक प्रशासन, मध्य प्रदेश की प्रमुख रियासत, भूगोल की आधुनिक तकनीक, जियोग्राफी, हिंदी आदि के नोट जो कि व्यवस्थित है टॉपर्स के द्वारा बनाए गए हैं। आप सोच रहे हैं कि जब नोटिफिकेशन आएगा, जब हम नोट्स लेंगे तो जी नहीं चलेगा। आप अपनी तैयारी करते रहें, नोट्स लेते रहें, एक न एक दिन जरूर एग्जाम होगा। और आपने जो प्रारंभिक परीक्षा में देखा होगा कि उनने तर्क शक्ति देखी है, तो जब तक आप नोट्स लेंगे नहीं, आपको आंसर क्वेश्चन आंसर का पैटर्न पता नहीं चलेगा, तब तक कैसे आप अपनी तर्क शक्ति देखेंगे और कैसे आंसर लिख पाएंगे। आज के इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण आपके लिए आंसर बताए हैं। आज ही आप अपनी तैयारी प्रारंभ कर दें, जहां आपको कोई भी डाउट हो आप हमसे क्लियर कर सकते हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस वीडियो को देखने के लिए। हम आशा करते हैं आगे आप हमारे साथ यूं ही जुड़े रहेंगे।